नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel जेनी एजुकेशन पे। मैं हूं आपका होस्ट pharmacist vikas. आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों जोड़ों के दर्द को जड़ से खत्म करने वाली तीन दवाइयों के बारे में। ऐसी तीन प्रकार की दवाइयों के बारे में हम बात करेंगे, पावरफुल मेडिसिन के बारे में बात करेंगे जिसका उपयोग करने के बाद में जोड़ों का जो दर्द है वो जल्दी ही खत्म हो जाएगा और जिस दिन से आप खाओगे दोस्तों उसी दिन से जोड़ों के दर्द में आराम मिलने लग जाएगा। शरीर में जहाँ पर भी जोड़ है, जॉइंट है, अगर जॉइंट का पेन हो रहा है, जैसे कि हाथ में जोड़ का दर्द हो रहा है, घुटनों में जहाँ पर जॉइंट है वहाँ पर दर्द हो रहा है, या बॉडी में कहीं पर भी अगर जॉइंट है और वहाँ पर अगर दर्द हो रहा है, तो ये तीन दवाइयाँ उपयोग करने के बाद में जो जोड़ों का दर्द है वो ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि जोड़ों में दर्द रहता है, सूजन आ गई है, जोड़ों में गांठें बन बन गई हैं, तो उसके लिए जो दवाइयाँ यूज़ करते हैं उन दवाइयों के बारे में आज इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखेगा, बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसी ही नई नई वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों जब भी जोड़ों में दर्द होता है तो कुछ ऐसे लक्षण हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि हाथ के जॉइंट में दर्द हो रहा है, पैर के जॉइंट में दर्द हो रहा है, घुटनों के जॉइंट में दर्द हो रहा है, कमर के जॉइंट में या बॉडी में जहाँ पर भी जॉइंट है वहाँ पर अगर दर्द हो रहा है तो कुछ ऐसे लक्षण हैं, जैसे कि वहाँ पर दर्द होने लगता है, सूजन आ जाती है, जकड़न होने लगती है, लालिमा हो जाती है, रेडनेस वहाँ पर हो जाती है, लाल लाल वहाँ पर दिखने लगता है। और इसी के साथ में जो रेंज ऑफ मोशन है वो कम होने लगती है, चलने फिरने में दिक्कत आती है और ये जो सारी प्रॉब्लम है वो देखने को मिलती है, लक्षण देखने को मिलते हैं। और अब बात करें भाई इसके कारण कि भाई क्या क्या कारण हो सकते हैं, तो इसके देखिए एक तो एज की वजह से हो सकता है कि बढ़ती उम्र के साथ में जोड़ों में या जॉइंट में दर्द होने लगता है, और कैल्शियम की कमी की वजह से भी ऐसा देखने को मिलता है। और कोई पेशेंट या व्यक्ति ऐसा है जो काम ज़्यादा करता है जिससे घुटनों में या जो जोड़ है, जॉइंट है, वहाँ पर ज़्यादातर जो है काम की जो मात्रा है या वो देखने को मिलती है, भार ज़्यादा देखने को मिलता है, तो उसकी वजह से वहाँ पर जो जॉइंट है उनमें पेन पेन होने लगता है, दर्द होने लगता है। मोटापे की वजह से भी हो सकता है या फिर चोट की वजह से भी हो सकता है। कभी कभार ऐसा होता है कि जॉइंट में वहाँ पर इंजरी हो जाती है, चोट लग जाती है, उसकी वजह से भी joint pain होने लग सकता है। और मांसपेशियों में अगर कमजोरी हो गई तो उसकी वजह से भी ये जो कारण है इसकी वजह से जॉइंट में पेन होने लग सकता है। तो ये है joint pain के लक्षण और कारण। अब बात करते हैं दवाइयों के बारे में। भाई जब भी joint pain होता है तो कौन-कौन सी दवाइयाँ जो है वो दी जाती है। डॉक्टर कुछ कॉमन मेडिसिन लिखता है, जैसे कि सबसे पहली होती है पेन किलर मेडिसिन जो दर्द को कम करती है। दूसरी स्टेरॉयड मेडिसिन लिखता है और तीसरी इसमें कैल्शियम की टैबलेट होती है। तो तीनों प्रकार की दवाइयों के बारे में आज इस वीडियो में हम कंप्लीट बात करेंगे। कौन कौन सी जो टैबलेट है, कब खानी होती है, कैसे खानी होती है, वो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल से बात करेंगे एक एक टैबलेट के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दर्द निवारक दवाई के बारे में जो पेन किलर मेडिसिन है। इसमें है Zerodol SP tablet. Zerodol SP tablet Ipca company की मेडिसिन है और इसके अंदर तीन दवाइयाँ कॉम्बिनेशन में दी गई है। पहली इसमें है एसेक्लोफेनेक 100 एम जी, दूसरी सेरेशियोपेप्टिडेज 15 एम जी और तीसरी में पैरासीटामोल 325 एम जी है। तो देखिए जो zerodol sp tablet है इसमें एसेक्लोफेनेक और पैरासीटामोल और सेरेशियोपेप्टिडेज तीनों एक साथ मिलकर काम करती है, जो दर्द को कम करने के लिए यूज़ होती है और ये इप्का कंपनी की मेडिसिन है। बात करते हैं zerodol sp tablet के बारे में, तो ये दर्द निवारक टैबलेट है, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लामेटरी दवाइयों की कैटेगरी में आती है, जो दर्द को कम करने के लिए यूज़ होती है। ये जोड़ों के दर्द को कम करती है, वहाँ पर अगर सूजन आ गई है तो सूजन को भी कम करती है, और अगर सीवियर पेन है, चाहे वो मॉडरेट पेन है, तो उस पेन को कम करने के लिए टैबलेट यूज़ होती है, क्योंकि एसेक्लोफेनेक और जो इसमें पैरासीटामोल है ये दर्द को कम करती है। सेरेशियोपेप्टिडेज ऐसा एंजाइम है जिसकी वजह से जो पेन हो रहा है उस पेन को ये कम करेगा। तो ये जो टैबलेट है दोस्तों कब खानी होती है, कैसे लेनी होती है, तो एक गोली सुबह शाम खानी होती है, एक गोली सुबह खाना खाने के बाद में और एक गोली शाम को खाना खाने के बाद में, अगर नॉर्मल पेन हो रहा है तो। अगर ज़्यादा पेन हो रहा है तो इसको तीन टाइम भी दी जा सकती है पेशेंट को, अडल्ट पेशेंट के लिए यूज़ की जाती है। और अगर और ज़्यादा पेन हो रहा है तो उसके लिए फिर इंजेक्शन आता है, इंजेक्टेबल तरीके से जो है दर्द को कम किया जाता है। और ये पाँच से सात दिन तक इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है, ज़्यादा दिन भी इसका उपयोग नहीं करना है, वरना इसकी वजह से कुछ ऐसे साइड इफेक्ट है जो भी देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि जो दर्द निवारक दवाई है उसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि नोजिया हो सकती है पेशेंट को, वॉमिटिंग हो सकती है, इसके अलावा पेट में दर्द रह सकता है अगर भूखे पेट खाओगे टैबलेट तो। इसके अलावा इंडाइजेशन हो सकता है, सीने में जलन हो सकती है और भूख कम लगेगी पेशेंट को, डायरिया हो सकता है और डिजीनेस भी होने लग सकता है, ड्राउजीनेस भी हो सकता है पेशेंट को, उसको नींद आने लग सकती है और चक्कर आने लग सकते हैं। ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं। अगर इस टैबलेट का यूज़ करोगे तो ये जब तक यूज़ करोगे तब तक देखने को मिल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सारे साइड इफेक्ट जो है आपको देखने को मिले, इनमें से कुछ साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे ही आप टैबलेट छोड़ोगे ये साइड इफेक्ट भी देखने को नहीं मिलेंगे। अब बात करते हैं दूसरी टैबलेट के बारे में जो कि स्टेरॉयड टैबलेट, और ये omnacortil इस टैबलेट का नाम है। omnacortil के अंदर प्रेडनिसोलोन होता है। ये प्रेडनिसोलोन एक प्रकार का स्टेरॉयड मेडिसिन है और जब भी दोस्तों ट्रीटमेंट होता है तो सबसे लोअर डोज स्टार्ट की जाती है। जैसे कि यहाँ पर ये फाइव एम जी की प्रेडनिसोलोन की टैबलेट है, जैसे कि इसमें अलग अलग टैबलेट आती है ten M G, twenty M G, forty M G. तो सबसे पहले लोअर डोज इसकी स्टार्ट की जाती है। ये एक प्रकार की स्टेरॉयड मेडिसिन है जो कि शरीर में सूजन और लालिमा को कम करती है। कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जिसकी वजह से जोड़ जोड़ों में या जॉइंट में दर्द होने लगता है, सूजन आ जाती है और लालिमा हो जाती है। तो सूजन को और लालिमा को ये कम करता है। ये टैबलेट कब और कैसे खानी होती है, तो इस टैबलेट का उपयोग खाना खाने के बाद में किया जाता है और ये सुबह एक गोली खानी होती है, खाना खाने के बाद में ये गोली लेनी होती है और सबसे लोअर डोज इसकी स्टार्ट की जाती है और 5 से 7 दिन तक इस टैबलेट का यूज किया जाता है। अगर ज़्यादा मात्रा में यूज़ करोगे तो कुछ ऐसे कॉमन साइड इफेक्ट है जो देखने को मिल सकते हैं और इसका उपयोग बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं करना है। जैसे कि इसकी वजह से एक्ने हो सकता है स्किन पर, इसके अलावा जो बोन की डेंसिटी है वो कम हो सकती है और स्टमक जो है वो अपसेट रह सकता है, बिहेवियरल चेंज हो सकता है, मूड चेंज हो सकता है, जो पेशेंट है वो डिप्रेस हो सकता है, डिप्रेशन में जा सकता है। इसके अलावा वेट गेन होता है इस मेडिसिन का यूज़ करने के बाद में। ये इसका कॉमन साइड इफेक्ट है दोस्तों। कुछ लोग क्या करते हैं, जो स्टेरॉइड दवाइयाँ होती है उसका उपयोग करते हैं ताकि वो वज़न बढ़ा सके, लेकिन उनके साइड इफेक्ट की वजह से वज़न बढ़ता है, ये उनको पता होना चाहिए। तो स्टेरॉइड टैबलेट का ज़्यादा यूज़ नहीं करना होता है, सिर्फ और सिर्फ 5 से 7 दिन तक ही टैबलेट खानी होती है या फिर जब ज़रूरत होती है तभी इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। अगर जॉइंट में पेन ज़्यादा हो रहा है, सहन नहीं कर सकता है पेशेंट, तब ये टैबलेट यूज़ करनी है। बात करते हैं तीसरी मेडिसिन के बारे में जो कि कैल्शियम की टैबलेट है, जिसका नाम है dailycal 500 mg। इसमें कैल्शियम और विटामिन डी थ्री होता है। कुछ दवाइयाँ या कुछ टैबलेट ऐसी होती है जो कैल्शियम की अलग आती है और विटामिन डी थ्री की अलग आती है। तो यहाँ पर हम कॉम्बिनेशन वाली टैबलेट की बात कर रहे हैं dailycal 500 mg की, जिसमें कैल्शियम और विटामिन डी थ्री दोनों ही कॉम्बिनेशन में है और ये सिस्टोपिक सिस्टोपिक कंपनी की मेडिसिन है। बात करते हैं ये टैबलेट क्या और कैसे खानी होती है। तो ये कैल्शियम और विटामिन डी थ्री की टैबलेट है जो शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करती है और विटामिन डी थ्री की कमी को पूरा करती है। और जब शरीर में क्या होता है कि जो जोड़ है, जॉइंट है, वो कमज़ोर हो जाते हैं, उनको मजबूत करने के लिए जो कैल्शियम की टैबलेट है यूज़ की जाती है। क्योंकि शरीर में अगर कैल्शियम की कमी होगी तो हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगी, बाल कमज़ोर हो जाएंगे और जो जॉइंट है वो कमज़ोर हो जाएंगे, उसकी वजह से भी दर्द होने लगता है। बात करते हैं ये टैबलेट कैसे और कब खानी होती है, किस तरीके से ये लेनी होती है। तो ये गोली सुबह खानी होती है, खाना खाने के बाद में आप इसको ले सकते हो और पानी के साथ में या दूध के साथ में इस टैबलेट का यूज़ किया जा सकता है। नॉर्मली अगर हम बात करें तो ये 5 से 7 दिन तक टैबलेट जो है खानी होती है। अगर joint pain ज़्यादा हो रहा है तो उसके पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है, ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीना या 2 महीने से ज़्यादा भी इसका ट्रीटमेंट चल सकता है। 2 महीने से ज़्यादा भी ये टैबलेट जो है दी जा सकती है, पेशेंट को खाने की सलाह दे सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर ज़्यादा मात्रा में इस टैबलेट का यूज़ किया जाए तो क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसकी वजह से देखिए कॉन्स्टिपेशन हो सकता है पेशेंट को, कब्ज हो सकती है, उल्टी हो सकती है और भूख उसको कम लगने लगेगी। साथ ही साथ स्टमक पेन हो सकता है और उसको प्यास ज़्यादा लगने लगेगी, उसको जो है वो थर्स्टी फील करेगा।
इसी के साथ में यूरिनेशन जो उनको फ्रिक्वेंट होने लगेगा, बार बार उसको यूरिन करने जाना पड़ेगा। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं dailycal tablet के। तो इस प्रकार से दोस्तों आज इस वीडियो में हमने बात किया joint pain के इलाज में यूज़ होने वाली दवाइयों के बारे में। I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगा। आप सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा बिना डॉक्टर की सलाह की कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है। यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह जरूर लेनी है। तो आप सभी को पता चल गया होगा joint pain के इलाज में यूज़ होने वाली दवाइयों के बारे में। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अपना प्यार जरूर दिखाएगा। ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। धन्यवाद, मिलते एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए जैनी एजुकेशन यूट्यूब चैनल।